दोस्तों इस video में हम आपको बताने वाले हैं किसी भी कंपनी का फ्रिज को हम चौकिंग को कैसे हम छुड़ाते हैं और गैस डाल के भी हम आपको प्रॉपर तरीका से बताने वाले हैं चौकिंग कैसे छोड़ता है फ्रिज। तो वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखिएगा और सीखने का मौका पाइएगा दोस्तों। फाइनली हम बिना देरी किए हुए मैं वीडियो को स्टार्ट करता हूं और मशीन का आगे का कार्यक्रम हम स्टार्ट करते हैं दोस्तों। तो हम फाइनली फ्रिज को हम खोल चुके हैं, आगे का जो फ्रंट कवर होता है खोल चुके हैं। पहले हम आपको बताने वाले हैं जो ये 30 VC Coca Cola का refrigerator है, इसको हम कैसे, ये हमारा मशीन जाम हो गया था, ये प्रॉपर तरीका है जाम था, तो हम इसको कैसे जाम छुड़ाते हैं दोस्तों। तो सबसे पहले हम फ्रिज के पास जाएंगे तो ये कैपिलरी जो आप देख रहे हैं, कैपिलरी को हम इसलिए कटिंग करते हैं, जो हमारा कैपिलरी अगर जाम होगा तो वो जाम छोड़ देगा। वो कैसे जाम छोड़ेगा वो भी हम आपको इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं दोस्तों। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, थोड़ा भी स्किप नहीं कीजिएगा। अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए दोस्तों। ये देख सकते हैं हम कैपिलरी को प्रॉपर तरीका से कटिंग कर चुके हैं। हम कैपिलरी को इसलिए कटिंग किए हैं कि हमारा जो ये एयर हो या फिर गैस हो, वो कैपिलरी द्वारा जो प्रॉपर तरीका से बाहर आ रहा है, वो जब प्रॉपर तरीका से कैपिलरी द्वारा बाहर आएगा तो कैपिलरी में जो भी मॉइस्चराइज हो वो हमारा बाहर आ जाएगा कैपिलरी द्वारा। और फिल्टर को हम अभी जाम कर चुके हैं। उसके बाद हम आगे का कार्यक्रम करके हम आपको बताएंगे कि कैसे हम इसको जाम छुड़ाते हैं। बहुत ही छोटा वीडियो हम आपको बताने वाले हैं कि ज़्यादा बड़ा वीडियो नहीं करेंगे क्योंकि आपको देखने में परेशानी होगा दोस्तों। बहुत ही जल्दी जल्दी मैं काम करके इसको हम बताने वाले हैं। बहुत ही जल्दी हम चौकिंग छोड़ा देंगे इसका। ये मशीन बुरा तरीका से चौक था, दो बार fridge में गैस चार्ज हुआ बट ये चौकिंग नहीं छोड़ा दोस्तों। तो हमारा कैपिलरी से पूरा गैस रिमूव हो चुका है, वो निकल चुका है। उसके बाद हम फिल्टर को कटिंग कर ले रहे हैं दोस्तों। उसके बाद हम क्या करते हैं वो हम आपको आगे बताते हैं दोस्तों। ये फिल्टर को हम कटिंग कर रहे हैं। कटिंग होने के बाद हम फिल्टर को ज्वाइंट कर लिए हैं और यहाँ पे चार्जिंग पिन जो देख रहे हैं आप, चार्जिंग पिन को हम ज्वाइंट कर लिए हैं। उसके बाद हमारा ये फिल्टर है, हम फिल्टर को प्रॉपर तरीके से ज्वाइंट कर लिए हैं और कैपिलरी को हम इसमें फिल्टर में डाल दिए हैं। उसके बाद हम आगे का कार्यक्रम करेंगे दोस्तों। ये हमारा वेल्डिंग का बत्ती तैयार है, हम ब्रीजिंग करने के लिए रेडी हो चुके हैं दोस्तों। हम ब्रीजिंग करेंगे, उसके बाद हम क्या करेंगे हम आपको बताने वाले हैं दोस्तों। तो ये हमारा, आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन का दबा दे नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए, क्योंकि इसी तरीके से हमारा AC, fridge, washing machine, heater, cooler, पंखा, गीजर का वीडियो आते रहता है हमारे चैनल पर दोस्तों। तो आप हमारा चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ये हमारा प्रॉपर तरीका से ब्रिजिंग हो चुका है। कभी भी आप ब्रिजिंग करें तो आप बहुत ही आराम से करें, क्योंकि मशीन अगर थोड़ा भी लीकेज हो जाएगा दोस्तों तो आपको बाद में यहाँ पे आना पड़ेगा। हम उसका ब्रीजिंग कर रहे थे फिल्टर के पास, उसको हम ब्रीजिंग इसलिए छोड़ दिए हैं क्योंकि उसमें एयर निकल रहा था दोस्तों, इसलिए वो ब्रीजिंग सही से नहीं हो पाता, इसलिए हम इसको ब्रीजिंग करने के बाद वहाँ पे हम ब्रीजिंग करेंगे दोस्तों। थोड़ा सा टाइम दीजिएगा तो बहुत ही चीज़ आपको सीखने को मिलेगा दोस्तों, क्योंकि अगर आप आधा ही वीडियो देखते हैं तो आपको कुछ सीखने को नहीं मिलता है दोस्तों। तो यहाँ पे हम फिल्टर को ब्रीजिंग कर चुके हैं दोस्तों। उसके बाद हम आगे का कार्यक्रम करेंगे जब फिल्टर हमारा ब्रीजिंग कंप्लीट होने ही वाला है दोस्तों। उसके बाद हमारा फिल्टर कंप्लीट हो गया है ब्रीजिंग। उसके बाद हम यहाँ पे वैक्यूम मशीन यूज कर रहे हैं। वैक्यूम मशीन यूज इसलिए करते हैं कि कभी भी आपको मशीन चौकिंग होता है वैक्यूम मशीन ना यूज करने से भी दोस्तों। तो सबसे प्लस पॉइंट वाला जो बात होता है हम आपको बता रहे हैं कि यहाँ पर जो फिल्टर था वो बुरा तरीका से जाम हो गया था, चौक हो गया था दोस्तों। तो हम सबसे पहले आए हैं कैपिलरी से गैस को रिमूव किए हैं। उसके बाद हम फिल्टर को ज्वाइंट करके हम वैक्यूम पे लगा दिए हैं दोस्तों। उसके बाद हम गैस का प्रोसेस चालू कर दिए हैं दोस्तों। तो यहाँ पर देख सकते हैं गैस का प्रोसेस हमारा चालू है। इसका बैक प्रेशर हम 18 से 20 के बीच में रखेंगे दोस्तों। ये बैक प्रेशर सब मैकेनिक आपको नहीं बताएगा, इसलिए हम क्लियर करके आपको बता दिए कि 18 से 20 बैक प्रेशर हम इसको रखने वाले हैं दोस्तों। और उसके बाद हमारा कूलिंग आप देख सकते हैं पकड़ चुका है। और यहाँ पे एम्पियर भी हम आपको थोड़ी देर में बताएंगे। थोड़ा थोड़ा धीरे, कभी भी गैस डाले तो जल्दबाजी ना करें, क्योंकि मशीन चौक तो एक था पहले, उसके बाद ये हो सकता है तो चौक भी पकड़ ले। और कभी भी काम करें तो वैक्यूम मशीन से ज़रूर काम करें, क्योंकि वैक्यूम मशीन से आपको रिजल्ट बहुत ही अच्छा मिलता है। यहाँ पे देख सकते हैं हमारा बैक प्रेशर 20 बता रहा है, 20 हो चुका है। उसके बाद हम एम्पियर मीटर भी देखते हैं कितना एम्पियर ले रहा है ये मशीन।
हिला मत।
तो इसी तरीका से हमारा यूजफुल वीडियो होता है दोस्तों। देख सकते हैं 1.9 एम्पियर ले चुका है दोस्तों। इसी प्रकार से आप वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को दबा दीजिए नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए। और ये वीडियो देखने के लिए दोस्तों धन्यवाद। और इसका हम वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। देख सकते हैं 1.9 एम्पियर ले चुका है। उसके बाद हमारा कूलिंग भी अच्छा तरीका से कर रहा है दोस्तों। उसके बाद हम इसको डोर को खोलते हैं। उसके बाद हम फ्रंट कवर जैसे खोले हुए थे वैसे कस करके इसको बंद कर देते हैं दोस्तों। तो ये वीडियो देखने के लिए दोस्तों धन्यवाद। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इसी प्रकार का हमारा वीडियो आते रहता है दोस्तों।